जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra सीरीज में आज हम भाग एक से लेकर भाग चार के क यानी ए तक बताएंगे और बताएंगे कि BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। भाग एक में जो आता है वो आता है संघ एवं राज्य क्षेत्र, भाग दो में आता है नागरिकता, भाग तीन में मौलिक अधिकार, भाग चार में जो आता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व और भाग चार का ए में जो आता है वो आता है मौलिक कर्तव्य। तो आज आपको इसी के बारे में बताएंगे। इससे पहले जो भी नए नए स्टूडेंट आए हैं सबों को brahmastra सीरीज का प्लान समझिए। brahmastra सीरीज में पहला वीडियो गाइड वीडियो जिसमें क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं कि आपको कौन से टॉपिक में कितना मार्क का पढ़ना है, कौन से टॉपिक को कितना छोड़ देना है, इसका पूरा एनालिसिस करके बताते हैं। Second video topic wise test आपको प्रोवाइड करवाते हैं, जिसके वजह से आप समझ पाते हैं कि हमको इस टॉपिक में कितना मेरा सही है, कितना गलत है और कितना मेहनत करने की ज़रूरत है। और लास्ट में एक्सप्लेनेशन वीडियो, आपको जो टेस्ट वीडियो है उसका तो एक्सप्लेनेशन करते ही हैं, साथ में उस टॉपिक के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, इम्पोर्टेंट फैक्ट होते हैं, उनके बारे में बताते हैं। तो आप तीनों वीडियो जरूर देखें। देर न करते हुए आज का टॉपिक प्रारंभ करते हैं। आज का टॉपिक पहला है संघ एवं राज्य क्षेत्र। संघ एवं राज्य क्षेत्र में आपको क्या सब पढ़ना है, देखिए नाम से ही स्पष्ट है, संघ मतलब क्या होता है, समूह, और राज्य क्षेत्र अनुच्छेद एक से लेकर अनुच्छेद चार तक का इसमें वर्णन किया गया। देखिए अनुच्छेद एक में किया गया है कि नाम का वर्णन, अनुच्छेद दो में संसद जो सांसद है उसको अधिकार दिया गया है कि कोई भी राज्य का नाम क्या रखे, नाम में क्या परिवर्तन करे। फिर तीन जो है वो दिया है कोई भी राज्य क्षेत्र क्षेत्र को पुनर्नया निर्माण करे, किसको जोड़े किसको घटाए, मतलब अब कोई भी राज्य को जमीन दे सकता है या जमीन ले सकता है, कोई भी राज्य को तोड़ सकता है, दो भागों में बांट सकता है। जैसे एग्जाम्पल में बता देते हैं, हाल फिलहाल में आप देखिए तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से अलग कर दिए। यदि और करेंट डाटा में देखें तो जम्मू कश्मीर राज्य को क्या किया, दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख टेरिटरी में बदल दिए। अनुच्छेद चार जो है, अनुच्छेद चार में क्या किया गया है, अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन का पालन हो, इसका वर्णन किया गया है, इसका अधिकार दिया गया है। तो ये तो राज्य का नीति निर्देशक, यहाँ से अभी तक BPSC तीन क्वेश्चन पूछ चुके हैं, तो ये टॉपिक भी BPSC के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही अगला टॉपिक है भाग दो।
नागरिकता, भाग दो में नागरिकता के बारे में बताया गया है और अनुच्छेद पाँच से लेकर अनुच्छेद ग्यारह तक इसमें वर्णन किया गया है। लेकिन BPSC में अभी तक इससे यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया है, तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक इसका वर्णन किया गया है। तो आपको अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक में अब ये समझिए कि इसमें आपको क्या-क्या चीज़ का फ्रीडम मिला है। मौलिक अधिकार में आपको क्या चीज़ है, जैसे समानता का अधिकार, अनुच्छेद कितने से कितने के बीच में समानता का अधिकार है, तो चौदह से लेकर अठारह के बीच में समानता का अधिकार है। फिर स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से लेकर बाईस तक स्वतंत्रता का अधिकार है। इसी के साथ धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, ये सब कहाँ कहाँ है और कितने भाग में है, आप इसका ये क्रम पढ़ लीजिए। यदि समानता का अधिकार चौदह से अठारह के बीच में है तो अनुच्छेद चौदह में किसका वर्णन किया गया है, अनुच्छेद बारह में किसका वर्णन किया गया है, अनुच्छेद पंद्रह में किसका वर्णन किया गया है, अनुच्छेद सोलह में किसका वर्णन किया गया है। एक एक को लाइन में देख लीजिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से क्वेश्चन अक्सर हर कंपटीशन, चाहे आप दरोगा का दे रहे हैं, यदि आप एनटीपीसी का दे रहे हैं या आप ग्रुप डी, जो भी कंपटीशन का आप एग्जाम दे रहे हैं, मौलिक अधिकार से पॉलिटिकल में अच्छा खासा क्वेश्चन उठा के पूछता है, तो आप उसको थोड़ा ध्यानपूर्वक पढ़िए। और ऐसे मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स सबको पता होना चाहिए कि मेरा क्या अधिकार है। इसके बाद जो है आपको भाग चार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जो कि छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में इसका वर्णन किया गया है। अनुच्छेद छत्तीस से लेकर अनुच्छेद कितना तक, इक्यावन तक। इसमें आपको क्या किया गया है, सबसे पहले ये देखिए, राज्य के नीति निर्देशक तत्व लाने का संविधान में क्यों जरूरत पड़ा। देखिए, बहुत सारे अधिकार देना चाहते थे, लेकिन जो भी हमारे देश के बुद्धिजीवी वर्ग के लोग थे वो समझते थे हमारे जो सोसाइटी है वो शिक्षित नहीं है, तो सबको सब अधिकार नहीं दे सकते हैं, तो आने वाले टाइम में भी उसको अधिकार मिले, इसके लिए क्या कर दिए, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में या तो हमारे देश के जो शासन चलाने वाले नेता हैं उनको ये निर्देश दिए गए, उसे ये बताया गया कि आपको ये ये वर्क करना है। और यदि ये टॉपिक देखें तो BPSC, पीटी, मेंस और इंटरव्यू के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप यदि मेंस आंसर राइटिंग लिखते हैं तो यहाँ भी ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। अब बताइएगा ये कि ये टॉपिक कैसे महत्वपूर्ण होता है, तो इस टॉपिक से जो है आंसर राइटिंग में सबसे ज़्यादा उपयोग होता है, क्योंकि आप पंचायत के बारे में लिख रहे हैं तो कितने अनुच्छेद में पंचायत के बारे में किया गया, तो अनुच्छेद चालीस, अनुच्छेद चालीस में क्या किया गया है, बताया गया है कि पंच पंचायत में पंचायत समिति का गठन करना, पंचायत की को व्यवस्थित करना चाहिए, कैसे व्यवस्थित होगा उसका पूरा वर्णन किया गया है अनुच्छेद चालीस में। तो इसी प्रकार से पूरा एक एक अनुच्छेद में किया गया है। इसके समान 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 जॉब के लिए समान वेतन, जैसे कि महिला पुरुष समान जॉब कर रहे हैं तो समान जॉब के लिए समान वेतन का अधिकार, ये सब अधिकार दिया गया है नीति निर्देशक तत्व में। ऐसे सरकार को निर्देश किया गया कि आपको जितना मौलिक कर्तव्य है ये पूरा होने के बाद यदि भी और है तो आपको राज्य के नीति निर्देशक तत्व वाले को भी पूरा करना पड़ेगा। इसके बाद जो है मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य भाग चार का ए में या क में वर्णन किया गया है। इसमें आपको देखना है कि शुरू में जब संविधान बना तो मौलिक कर्तव्य को नहीं जोड़ा गया था, लेकिन देखा गया कि हर जैसे सरकार को एक दायित्व बनता है वैसे पब्लिक को भी एक दायित्व होना चाहिए। तो इसके लिए एक समिति का गठन किया गया, सरकार स्वर्ण सिंह समिति का गठन गठन किया गया और उस समिति ने उस टाइम में आठ मौलिक कर्तव्य के बारे में बताए थे कि उसे लाना चाहिए। लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जब संशोधन किया गया तो इसमें दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। इसके बाद एक और मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। तो वर्तमान में अभी तक ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। तो आप सभी मौलिक कर्तव्य को देख लीजिए, मतलब ये जितना भी टॉपिक बताया, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार के बाद संघ एवं राज्य क्षेत्र, इसका भी जितना भी अनुच्छेद है, अनुच्छेद एक, अनुच्छेद दो, अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद चार, अनुच्छेद बारह, अनुच्छेद तेरह से लेकर अनुच्छेद इक्यावन तक का जो भी क्रम है वो क्रम देख लीजिए और किसका वर्णन किया गया आप वे देख लीजिए। यदि आप ऐसे पढ़ लेते हैं तो आपका क्वेश्चन कहीं छूटने वाले नहीं है। यदि आपको ये पढ़ते भी है तो इसका एक क्रम बना के पढ़िए, जैसे मौलिक अधिकार अनुच्छेद कितना से कितना, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। यदि ये क्रम भी यदि आप याद करके रहते हैं तो आपको बेनिफिट क्या मिलेगा, यदि एग्जाम हॉल में आप क्वेश्चन भूल भी जाते हैं तो एग्जाम हॉल में ये समझने में सुविधा मिलेगा कि ऑप्शन देख के देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि वो कहाँ से कहाँ के बीच में वर्णन किया गया। यदि उसके बीच में रहेगा तो आप सही मारने के चांस का बढ़ कहीं बढ़ जाता है। तो आप एक क्रम बना के भी पढ़िए। तो यदि ये टॉपिक देखें कि BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है तो इसमें एक मार्क तो फिक्स है, आपको एक मार्क आएगा ही। इसीलिए ये टॉपिक को आप गहनतापूर्वक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।